Toyota Innova Hycross को 25 नवंबर को भारत में पेश किया जाना है और इसके पहले कंपनी ने इसका टीजर जारी कर दिया है, जिसमें इसके साइड डिजाइन को देखा जा सकता है। Toyota Innova High Cross का डिजाइन इनोवा क्रिस्टा से बहुत अलग होने वाला है और इस मॉडल को अंतर्राष्ट्रीय बाजार में भी बेचा जाना है, जिस वजह से इंडोनेशिया में भी पेश किया जाएगा। Toyota Innova High Cross के साइड हिस्से में बड़े व्हील आर्चेस व कैरेक्टर लाइन देखे जा सकते हैं, जिस वजह से यह बेहद दमदार लगती है। इसके लुक की बात करें तो Toyota Innova High Cross में हेक्सागोनल ग्रिल दिया जाएगा। वहीं इसमें एल आकार के इंसर्ट के साथ चौड़े हेडलाइट, बोनट पर क्रीज, बम्पर पर फोग लाइट दिए जाएँगे। इस एमपीवी में 10 स्पोक वाले अलॉय व्हील्स, पीछे एलईडी ब्रेक लाइट के साथ हॉरिजॉन्टल टेल लाइट दिया जाएगा। अभी तक इसके इंटीरियर का खुलासा नहीं हो पाया है। सामने आए पैटर्न से पता चलता है कि इनोवा हाईक्रॉस में पैनारोमिक सनरूफ दिया जाएगा। हालाँकि इससे इनोवा की ताकत थोड़ी कम हो सकती है। वहीं Innova High Cross में बड़ा टचस्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम, एक 360 डिग्री कैमरा, वायरलेस चार्जिंग, दूसरी पंक्ति में कैप्टन सीट सहित ढेर सारे कंफर्ट फीचर दिए जाएँगे। इस एमपीवी में टोयोटा सेफ्टी सेंस प्लेटफॉर्म की मदद से एडीएएस फीचर दिया जाएगा। इसमें road sign assist, automatic high beam, lane departure alert, proactive driving assist मिलता है। Toyota Innova High Cross को मोनोकोक आर्किटेक्चर व फ्रंट व्हील ड्राइव लेआउट पर तैयार किया जाएगा। वहीं इसे टीएनजीएसी प्लेटफॉर्म पर तैयार किया जाएगा। Toyota Innova High Cross में टोयोटा हाइब्रिड सिस्टम दो का लोकल वर्जन दिया जाएगा। मौजूदा 2.7 लीटर पेट्रोल इंजन की जगह पर 2.0 लीटर या 1.8 लीटर पेट्रोल लाया जाएगा। इसके हाइब्रिड इंजन की वजह से बेहतर माइलेज मिलेगा। इसका मौजूदा इंजन एक सौ छियासठ बीएचपी का पावर व 245 न्यूटन मीटर का टार्क प्रदान करता है। इसमें पाँच स्पीड मैनुअल व छह स्पीड ऑटोमेटिक गियरबॉक्स मिलता है। Toyota Innova High Cross एक प्रीमियम वाहन होने वाली है और इसकी लॉन्च जनवरी में होने वाली है। उसके बाद इसकी डिलीवरी भी जल्द ही शुरू की जाएगी।